दोस्तों, क्या आपको पता है भारत द्वारा किया जाता टोटल कॉफ़ी एक्सपोर्ट में से यूरोपियन देश इटली भारत से सबसे ज़्यादा कॉफ़ी खरीदता है। उसी तरह भारत द्वारा किया जाता टोटल राइस के एक्सपोर्ट में बांग्लादेश भारत से सबसे ज़्यादा राइस खरीदता है। और मुझे ये बात थोड़ी अजीब लगी कि यूरोपियन देश बेल्जियम भारत से सबसे ज़्यादा टोबैको यानी तंबाकू खरीदता है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारत के एक्सपोर्ट यानी निकासों के बारे में। भारत दुनिया के देशों को क्या क्या एक्सपोर्ट करता है और साथ ही ये भी देखेंगे कि भारत अपने सभी पड़ोसी देशों को क्या क्या बेचता है। उससे पहले अगर आपने हमारी इससे पहले की भारत के इम्पोर्ट्स वाली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ I button में जाकर जरूर देखिए। दोस्तों, भारत ने पिछले साल करीबन तीन सौ चौबीस बिलियन डॉलर जितनी कीमत के प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्ट दुनिया के देशों को किया। ये कीमत बांग्लादेश, इजिप्ट, पाकिस्तान और वियतनाम जैसे देशों की जी डी पी से भी ज़्यादा है। भारत अपने तीन सौ चौबीस बिलियन डॉलर के टोटल एक्सपोर्ट में से करीबन अड़तालीस परसेंट तक का एक्सपोर्ट एशियन कंट्रीज़ में करता है। करीबन उन्नीस परसेंट का एक्सपोर्ट यूरोपियन कंट्रीज़ में, उन्नीस परसेंट नॉर्थ अमेरिका में, नौ परसेंट के करीब अफ्रीका में एंड बचा हुआ तीन percent South America and one point two percent के करीब ओशिनिया में करता है। दोस्तों, Bharat refined petroleum, medicine and pharmaceutical products, polished diamonds, अलग अलग प्रकार के अनाज, cars and vehicles, sea food, computer and electrical accessories, cotton, coffee, चाय एंड बहुत से स्पाइसेस, कपड़े और टेक्सटाइल एसेसरीज, मीट प्रोडक्ट्स जैसे करीबन सात हज़ार पाँच सौ अलग अलग चीज़ों का एक्सपोर्ट दुनिया के करीबन दो सौ देशों को करता है, जिनमें भारत के टोटल एक्सपोर्ट में रिफाइंड पेट्रोलियम एंड कोल जैसे मिनरल फ्यूल्स सबसे ज़्यादा करीबन चौदह परसेंट का हिस्सा रखते हैं। इसके अलावा polished precious stones and jewellery ग्यारह परसेंट का, computer and different types of electrical machinery भी ग्यारह percent, different types of chemicals six percent, vehicles five point three percent, medicine and pharmaceutical products five percent, textile accessories five percent and अलग अलग प्रकार की धातु थ्री परसेंट का हिस्सा रखती है। दोस्तों, भारत के top ten export partners United States, United Arab Emirates, China, Hong Kong, Singapore, the Netherlands, United Kingdom, Germany, Bangladesh और नेपाल है। इन टॉप टेन के अलावा Malaysia, Belgium, Saudi Arabia, Vietnam और फ्रांस भी बड़ी मात्रा में भारत की वस्तुओं का इंपोर्ट करते हैं, जिनमें यूनाइटेड स्टेट्स भारत का सबसे बड़ा एक्सपोर्ट पार्टनर है। भारत अपने तीन सौ चौबीस बिलियन डॉलर के टोटल एक्सपोर्ट में से करीबन चौवन बिलियन डॉलर्स का एक्सपोर्ट अकेले यूनाइटेड स्टेट्स में ही करता है, जो भारत के टोटल एक्सपोर्ट में करीबन सोलह पॉइंट सात परसेंट का हिस्सा रखता है। इसके अलावा भारत अपने दूसरे सबसे बड़े एक्सपोर्ट पार्टनर यूनाइटेड अरब अमीरात में करीबन तीस बिलियन डॉलर यानी अपने टोटल एक्सपोर्ट में से करीबन नौ पॉइंट दो परसेंट का एक्सपोर्ट करता है। Third largest export partner China में भारत सत्रह बिलियन डॉलर यानी करीबन पाँच परसेंट का एक्सपोर्ट करता है। हांगकांग में ग्यारह पॉइंट पाँच बिलियन डॉलर यानी तीन पॉइंट पाँच परसेंट एंड सिंगापुर में दस पॉइंट सात बिलियन डॉलर यानी तीन पॉइंट तीन परसेंट का एक्सपोर्ट करता है।
दोस्तों, इन टॉप फाइव के अलावा भारत अपने टोटल एक्सपोर्ट में से यूनाइटेड किंगडम को करीबन two point seven percent, Netherlands को two point seven percent, Germany को भी टू पॉइंट सेवन परसेंट और इसके अलावा बांग्लादेश को two point six percent and Nepal को टू पॉइंट टू परसेंट का एक्सपोर्ट करता है। दोस्तों, भारत अपने टोटल एक्सपोर्ट में से करीबन सिक्सटी परसेंट का एक्सपोर्ट सिर्फ इन टॉप पंद्रह देशों को ही करता है। दोस्तों, पिछले कुछ सालों में भारत का एक्सपोर्ट कुछ देशों में बढ़ा है तो कुछ देशों में भारत का एक्सपोर्ट घटा है, जिनमें सऊदी अरेबिया में भारत का एक्सपोर्ट पिछले साल की तुलना में करीबन दस परसेंट तक ज़्यादा बढ़ा है। इसके अलावा यूनाइटेड स्टेट्स में चार पॉइंट सात परसेंट, फ्रांस में तीन परसेंट एंड चाइना में भारत का एक्सपोर्ट करीबन दो पॉइंट आठ परसेंट तक बढ़ा है, जबकि वियतनाम में भारत का एक्सपोर्ट पिछले सालों की तुलना में करीबन अठारह पॉइंट दो परसेंट तक घटा है। यानी भारत को वियतनाम में अपने एक्सपोर्ट का ध्यान देकर वहां एक्सपोर्ट बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, जिससे हम आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस प्रोवाइड कर सके। तो दोस्तों, अगर आपने हमारी India के इंपोर्ट वाली वीडियो देखी है तो आपको पता होगा कि भारत करीबन चार सौ अस्सी बिलियन डॉलर की कीमत की वस्तुओं का इंपोर्ट करता है। यानी भारत अपने एक्सपोर्ट से ज़्यादा कीमत के प्रोडक्ट्स इंपोर्ट करता है। यानी भारत का minus one hundred fifty six billion dollar का है।
Negative trade deficit,
अब दोस्तों, अलग अलग देशों के साथ भारत का अलग अलग positive and negative है, जैसे कि भारत का China, Saudi Arabia, Iraq, Switzerland, South Korea, Indonesia, Qatar, Kuwait, Japan और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों के साथ है।
trade deficit, negative trade deficit,
यानी भारत जितनी मात्रा में अपने प्रोडक्ट्स इन देशों को बेचता है, उससे ज़्यादा मात्रा में उन देशों से उनके प्रोडक्ट्स खरीदता भी है, जिससे भारत से ज़्यादा इन देशों को भारत के साथ व्यापार करने का फ़ायदा होता है। और उसी तरह भारत का United States, Bangladesh, Nepal, the Netherlands, Sri Lanka, Spain, Turkey, Israel, United Kingdom और केन्या के साथ है।
positive trade deficit.
यानी भारत जितनी मात्रा में इन देशों से उनके प्रोडक्ट्स खरीदता है, उससे ज़्यादा मात्रा में भारत अपने प्रोडक्ट्स इन देशों को बेचता भी है, जिससे भारत को इन देशों के साथ व्यापार करने में ज़्यादा फायदा होता है। दोस्तों, अब बात करते हैं भारत की एक्सपोर्ट आइटम्स की। भारत द्वारा मुख्य एक्सपोर्ट होने वाला प्रोडक्ट है refined petroleum. Refining petroleum industry Bharat की इकोनॉमी में इम्पोर्टेंट हिस्सा रखती है। भारत एनुअली करीबन सैंतालीस बिलियन डॉलर की कीमत का रिफाइंड पेट्रोलियम का एक्सपोर्ट करता है। जैसे कि भारत कच्चे क्रूड ऑयल का बहुत बड़ा इंपोर्टर है, उसी तरह जब से भारत ने एक्सपोर्ट के लिए रिफाइनरीज के डिजाइन में इन्वेस्ट करना शुरू किया है, स्पेशली गुजरात में, तब से भारत रिफाइंड पेट्रोलियम का बड़ा एक्सपोर्टर के रूप में उभरा है। भारत की पेट्रोलियम कंपनियां बड़ी मात्रा में रिफाइंड इंजन गैसोलीन, नेप्था और डीजल का export Singapore, Saudi Arabia, United Arab अमीरात और नेदरलैंड्स में करती है। हालांकि भारत सरकार इन कंपनियों को विदेशों में रिफाइंड पेट्रोलियम बेचने से पहले घरेलू यानी भारत में ही उपलब्ध कराने पर ध्यान केंद्रित करने के लिए प्रोत्साहित करती है।
सेकंड है जेम्स, कीमती धातु और ज्वेलरीज। जैसे कि हमने पिछली वीडियो में कहा था कि भारत ज़्यादातर कच्ची कीमती धातु को खरीदकर उनकी पॉलिशिंग एंड उन पर वर्क करके फिर से उन्हें एक्सपोर्ट कर देता है। भारत एनुअली करीबन चालीस बिलियन डॉलर की कीमत की इन वस्तुओं का एक्सपोर्ट करता है। दोस्तों, भारत की ज्वेलरी इंडस्ट्री भारत की जी डी पी में सेवन परसेंट का बड़ा योगदान करती है, जो करीबन पचास लाख लोगों को रोजगार प्रदान करती है। भारत ने पिछले साल करीबन नौ सौ आठ मिलियन डॉलर की गोल्ड ज्वेलरी और छियासी मिलियन डॉलर की सिल्वर ज्वेलरी का एक्सपोर्ट किया है। इसके अलावा पॉलिश्ड डायमंड्स भी भारत के हाई एंड एक्सपोर्ट प्रोडक्ट्स में आते हैं। भारत के पास दुनिया की सबसे बड़ी diamond cutting and polishing industry है। भारत अपना ज़्यादातर प्रीसियस धातु और ज्वेलरी का export United States, United Arab Emirates, Russia, Singapore, Hong Kong और चाइना में करता है। दोस्तों, अब बात करते हैं एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स की। भारत एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री है और भारत की ज़्यादातर आबादी एग्रीकल्चरल से जुड़े काम करती है। भारत का एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट लगातार बढ़ रहा है। इवन इस पेंडेमिक टाइम में भी जहां भारत के दूसरे सभी उद्योग मुश्किल का सामना कर रहे हैं, वहीं एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट पिछले साल के मुकाबले करीबन तैंतालीस परसेंट तक बढ़ा है। दोस्तों, भारत करीबन चालीस बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा कीमत के एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स दुनिया के सौ से भी ज़्यादा देशों को एक्सपोर्ट करता है। दोस्तों, Ministry of Commerce and Industry की दो हज़ार अठारह में इंट्रोड्यूस हुई एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी के मुताबिक हमारा दो हज़ार बाईस तक एम है कि हम भारत के किसानों की आय डबल करके भारत के एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट को भी दो गुना करें। हमारा दो हज़ार बाईस तक एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट साठ बिलियन डॉलर तक पहुंचाने का लक्ष्य है। दोस्तों, भारत का सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट होने वाला एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है sea food. Bharat Asia region में सबसे बड़े सी फूड सप्लायर्स में आता है। Bharat annually seven billion dollar के सी फूड्स का एक्सपोर्ट करता है। भारत की सी फूड इंडस्ट्री भी मुख्य एक्सपोर्ट इंडस्ट्री में आती है, जो तेजी से ग्रो हो रही है। भारत का श्रिम्प का एक्सपोर्ट तेजी से बढ़ा है, उसी के साथ लॉबस्टर्स की प्रोडक्टिविटी भी बढ़ी है। भारतीय सी फूड के मेजर इंपोर्टर है यूनाइटेड स्टेट्स, जहां भारत अपना करीबन अड़तीस परसेंट तक का सी फूड एक्सपोर्ट करता है। इसके अलावा चाइना में बीस परसेंट, जापान में छह परसेंट एंड मिडल ईस्ट में तीन परसेंट का एक्सपोर्ट होता है। सी फूड के अलावा भारत चार पॉइंट सात बिलियन डॉलर के basmati rice, तीन पॉइंट पाँच बिलियन डॉलर के मीट प्रोडक्ट्स और तीन बिलियन डॉलर के नॉन बासमती राइस का एक्सपोर्ट करता है, जो भारत के टॉप एक्सपोर्ट होने वाले एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स है। दोस्तों, भारत दुनिया का सबसे बड़ा राइस एक्सपोर्टर है। अकेला भारत ही पूरी दुनिया की ग्लोबल राइस ट्रेडिंग में पच्चीस परसेंट का हिस्सा रखता है। भारत अपना ज़्यादातर करीबन अस्सी percent rice export Gulf countries में करता है।
और अगर बात करें मीट प्रोडक्ट्स की तो भारत दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा मीट प्रोड्यूसर एंड एक्सपोर्टर है, जो ग्लोबल मीट प्रोडक्शन में करीबन सेवन परसेंट का हिस्सा रखता है। भारत अपना ज़्यादातर मीट एक्सपोर्ट नेबरिंग कंट्रीज में करता है। इसके अलावा दोस्तों भारत अनाज की कैटेगरी में गेहूं, मक्का और अलग अलग टाइप्स के बीन्स का भी बड़ी मात्रा में एक्सपोर्ट करता है। बात करें कॉफ़ी और चाय की तो ये भारत के ट्रेडिशनल एक्सपोर्ट प्रोडक्ट्स है। भारत के टोटल कॉफ़ी प्रोडक्शन में से मैसिव सेवेंटी परसेंट कॉफ़ी एक्सपोर्ट कर दी जाती है, यानी सिर्फ थर्टी परसेंट कॉफ़ी का ही भारत में कंजप्शन होता है। एक्सपोर्ट होने वाली कॉफ़ी में इक्कीस परसेंट इंपोर्ट के साथ इटली भारत का सबसे बड़ा कॉफ़ी इंपोर्टर है। इसके अलावा Germany nine percent, Russia six percent, Belgium five percent and Turkey four percent Bharat की कॉफ़ी इंपोर्ट करते हैं। दोस्तों भारत दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा टी प्रोड्यूसर है। भारत अपना टी का export mainly Iran, Russia, United States, United Arab Emirates, United Kingdom, Germany और कजाकिस्तान में करता है। और बात करें मसालों की तो ये दुनिया द्वारा भारत से किए जाते सबसे ज़्यादा डिमांडेड प्रोडक्ट्स में से एक है। मसालों के प्रोडक्शन एंड एक्सपोर्ट की डिटेल वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी, आप इस वीडियो के बाद उस वीडियो को जरूर देखिए। दोस्तों नेक्स्ट है मिनरल फ्यूल्स एंड कोयला। भारत के पास खनिज ईंधन का बड़ा स्रोत है, इसीलिए भारत कई सारे खनिजों का एक्सपोर्ट भी करता है, specially coal and brown coal. दोस्तों भारत एनुअली करीबन बत्तीस बिलियन डॉलर की कीमत के खनिज ईंधन का एक्सपोर्ट करता है, जिनमें ज़्यादातर एक्सपोर्ट पड़ोसी देश नेपाल, बांग्लादेश और भूटान में होता है। नेक्स्ट है medicine and pharmaceutical products. Bharat की फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री साइज वाइज दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है। भारत एनुअली करीबन बीस बिलियन डॉलर के कीमत के फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स दुनिया के करीबन दो सौ देशों को एक्सपोर्ट करता है। भारत की फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में करीबन तीन लाख चालीस हजार वर्कर्स के साथ साथ चार लाख डॉक्टर्स और तीन लाख फार्मासिस्ट काम करते हैं। भारत में यूनाइटेड स्टेट्स के बाद सबसे ज्यादा U S drug control agency द्वारा रिकॉग्नाइज्ड फार्मास्यूटिकल फैक्ट्रीज है। भारत फिलहाल pharmaceutical materials, active ingredients, finished drugs, drug dosage formulation, biopharmaceuticals और मेडिकल सर्विसेज का एक्सपोर्ट करता है, जिनमें सबसे ज़्यादा फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स का export United States, Germany, Russia, United Kingdom और चाइना में होता है। नेक्स्ट है cars, vehicles and mechanical equipment. Bharat annually करीबन बीस से तीस बिलियन डॉलर के कीमत के व्हीकल्स एंड इन इक्विपमेंट का एक्सपोर्ट करता है। दोस्तों फिलहाल भारत दुनिया का सबसे बड़ा ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरर है। भारत में तेरह ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है, जो दुनिया के करीबन वन थर्ड ट्रैक्टर्स का मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। भारत अपने मेड इन India ट्रैक्टर और vehicles Africa, Middle East, Asia और साउथ अमेरिका के कई देशों में एक्सपोर्ट करता है। नेक्स्ट है कपड़े और all types of textile accessories. कपड़े और गारमेंट्स भी भारत के मुख्य एक्सपोर्ट होने वाले प्रोडक्ट्स में आते हैं, जो भारत कई सालों से दुनिया के देशों को एक्सपोर्ट करता है। भारत का कपड़ा और परिधान उद्योग बहुत डाइवर्स्ड है। यहाँ मैनुअल कताई बुनाई से लेकर मॉडर्न टेक्सटाइल फैक्ट्रीज सभी द्वारा अच्छी क्वालिटी के टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स का उत्पादन किया जाता है। भारत की टेक्सटाइल इंडस्ट्री दूसरे देशों की टेक्सटाइल इंडस्ट्री से बहुत अलग है, क्योंकि भारत की ये कपड़ा इंडस्ट्री एग्रीकल्चर और भारत के ट्रेडिशनल वस्त्रों के साथ मजबूत संबंध रखती है। भारत का टेक्सटाइल एक्सपोर्ट ऑलवेज भारत के टोटल एक्सपोर्ट में पंद्रह परसेंट का बड़ा योगदान करता है। भारत में प्रोड्यूस होने वाले टोटल टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स में से करीबन वन थर्ड प्रोडक्ट्स दूसरे देशों को एक्सपोर्ट कर दिए जाते हैं। भारत अपना ज़्यादातर टेक्सटाइल एक्सपोर्ट यूनाइटेड स्टेट्स में करता है, अपने टोटल टेक्सटाइल एक्सपोर्ट में से करीबन पच्चीस परसेंट तक। इसके अलावा भारत बांग्लादेश, यूनाइटेड अरब अमीरात, यूनाइटेड किंगडम, चाइना और जर्मनी में भी बड़ी मात्रा में टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट करता है। नेक्स्ट है various types of chemicals. Bharat Asia का तीसरा और पूरी दुनिया का छठा सबसे बड़ा केमिकल एक्सपोर्टर है। मेड इन India केमिकल्स पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट होते हैं। भारत एनुअली बीस से तीस बिलियन डॉलर के कीमत के केमिकल एक्सपोर्ट करता है, जिनमें हाई वॉल्यूम केमिकल्स सबसे ज़्यादा उनतीस परसेंट का हिस्सा रखते हैं। उसके बाद agro products बीस percent and specialised chemicals उन्नीस परसेंट का हिस्सा रखते हैं। भारत अपने chemical product specially Middle East, Korea, Japan, Singapore, United States के साथ साथ यूरोपियन यूनियन और चाइना में करता है। दोस्तों, इन सब के अलावा Bharat iron, steel and aluminium जैसे metals, electrical equipment, automobile parts, phone system device, aircraft, spacecraft, footwear, cotton, rubber जैसे हजारों वस्तुओं का एक्सपोर्ट भी बड़ी मात्रा में करता है। दोस्तों, अब बात करते हैं सभी पड़ोसियों की। भारत चीन को करीबन सत्रह बिलियन डॉलर की कीमत की वस्तुओं का एक्सपोर्ट करता है। भारत चीन को करीबन तीन बिलियन डॉलर के chemicals, दो पॉइंट तीन बिलियन डॉलर के agricultural and animal origin foods, दो पॉइंट दो बिलियन डॉलर के कीमत का iron ore, एक पॉइंट पाँच छह बिलियन डॉलर के डायमंड्स, एक पॉइंट दो तीन बिलियन डॉलर के sea foods, एक पॉइंट दो एक बिलियन डॉलर के कॉटन प्रोडक्ट्स और करीबन चाइना का सत्तर परसेंट ग्रेनाइट अकेला भारत ही प्रोवाइड करता है। बात करें बांग्लादेश की तो भारत बांग्लादेश को करीबन आठ पॉइंट दो चार बिलियन डॉलर के कीमत के प्रोडक्ट्स बेचता है। भारत बांग्लादेश को एक पॉइंट पाँच पाँच बिलियन डॉलर का कॉटन, नौ सौ दस मिलियन डॉलर के मिनरल फ्यूल्स, नौ सौ मिलियन डॉलर के व्हीकल्स, आठ सौ तीस मिलियन डॉलर के मशीनरीज, तीन सौ साठ मिलियन डॉलर के आयरन एंड स्टील एंड इसके अलावा electrical equipment, chemicals, plastic, dyeing extracts जैसी कई चीज़ों का एक्सपोर्ट करता है।
बात करें नेपाल की तो नेपाल का भारत से इंपोर्ट पिछले साल के मुकाबले सत्ताईस परसेंट तक बढ़ा है। नेपाल की हंड्रेड परसेंट पेट्रोलियम के ज़रूरियात भारत ही पूरा करता है। इसके अलावा भारत नेपाल को vehicle and spare parts, M S billet, cement, rice, medicine, hot rolled steels, electrical and agricultural equipment, sanitary wares, edible oil और जिंक का एक्सपोर्ट करता है। और अगर बात करें पाकिस्तान की तो भारत पाकिस्तान को करीबन टू बिलियन डॉलर की कीमत की वस्तुओं का एक्सपोर्ट करता है, जिनमें करीबन तैंतीस परसेंट का टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स एंड सैंतीस परसेंट का केमिकल प्रोडक्ट्स होते हैं। भारत पाकिस्तान को टमाटर, चाय, चीनी, ऑयल केक्स यानी खली, cotton yarn, tyres, rubber, dye, refined petroleum और केमिकल्स का एक्सपोर्ट करता है। बात करें भूटान की तो भारत भूटान को करीबन आठ सौ मिलियन डॉलर की कीमत की प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट करता है, जिनमें mainly mineral fuels, vehicles, electrical machinery, नमक, विविध अनाज और डेयरी प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्ट करता है। दोस्तों, भारत श्रीलंका का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है। भारत श्रीलंका को mainly motor vehicles, mineral fuels and oil, aircraft and spacecraft, cotton, pharmaceutical products, plastic articles, chemicals, cement और शुगर का एक्सपोर्ट करता है। बात करें अफगानिस्तान की तो भारत अफगानिस्तान को करीबन तीन सौ साठ मिलियन डॉलर की कीमत के प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्ट करता है, जिनमें electrical equipment, vehicles, tobacco, paper yarn, pharmaceutical products और एग्स एंड हनी जैसे डेयरी प्रोडक्ट्स आते हैं। दोस्तों, भारत म्यांमार को मस्टर्ड सीड्स, विविध beans, fresh fruits and vegetables, soybean, readymade garments, जूते और मेडिसिन्स का एक्सपोर्ट करता है। और रही बात मालदीव्स की तो भारत मालदीव्स को एग्रीकल्चरल और टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स, चीनी, fresh fruits and vegetables, medicines, गेहूं का आटा और चावल एंड सीमेंट जैसे चीज़ों का एक्सपोर्ट करता है। तो दोस्तों, ये थे भारत के Exports. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो और आपने कुछ नया और इंटरेस्टिंग सीखा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। यहाँ क्लिक कर हमारी अगली इन्फॉर्मेटिव वीडियो जरूर देखिए। वीडियो एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।